प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में दो लोगों का महत्वपून स्थान होता है सर्वप्रथम बे होते हैं जो हमारे जीवन का आधार है जिनकी छाया में हमारा जीवन सवरता है जी हां हम बात कर रहे हैं हमारे जन्म दाता की हमारे माता पिता की कर दो कर दो लुका छुपी बहुत थुई सामने आ जा रा कहा कहा डूंडा तुझे धब कई है अप तेरी मा वाजा सांचुई मुझे तेरी फिकर दुंबला गई देख मेरे नजर आ जाना और दूसरे है वो जो समाज को नई दिशा प्रदान करते हैं बच्चों के भविष्य को उजवल बनाते हैं एवं देश के निर्मान में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं जी हां हम बात कर रहे हैं हमारे शिक्षकों की हमारे गुरू जनों की गुरूर ब्रम्हा गुरूर विष्णू गुरूर देवो महेश्वरा गुरूर साक्षात पारब्रम्हा गुरूर ब्रम्हा गुरूर विष्णू गुरूर नम्हा खुशिया हैं बाहें फेलाएं आशाओं के बाद अचाएं कोई उमंग है ये जिन्दगिरें एक धर्ती का आचल ओड़े दिल से दिल के धागे जोड़ें बाटे जहां में अपनी खुशी रें मसु रिद की रिद सिखाते हुए जिल मिलाते हैं परदों पे हम दिलों में प्यार की जोती जगाते हुए आजाओं मिलके हम तुम ये कहें गुरूर गम्हा गुरूर विश्मु गुरूर देवो नहेश्वला गुरूर साच्छा परदम्हा तसमेश्री गुरूर नमा हम सभी जानते हैं कि माता पिता और गुरू का स्थान बच्चों की जीवन में सर्वो परी है लेकिन हम में से कितने बच्चे हैं जो उनकी भावनाओं को समझते हैं चलिए आज मैं आपको ले चलती हूँ वहां जहां एक गुरू अपने मन की बात हमारे समक्ष व्यक्त कर रहे हैं आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार आपके एक या दो बच्चे हैं और कभी कभार आप उनकी शरारतों पर जला कर उन पर हाथ उठा देते हैं तो जरा सोचिएगा कि एक शिक्षक इतने सारे बच्चों को कैसे संभालता है आप खुद टीवी या मोबाइल में गस्त हैं आपका बच्चा आपके पास आता है आप उस अदखिले फूल को जिड़क देते हैं जाओ भागो पढ़ाई करो जरा मन को श्यांत करके विचारिएगा कि एक शिक्षक किस तरहें अलग-अलग बुद्धी वाले और अलग-अभिरुची वाले बच्चों को 45 मिनट तक एक सुत्र में बांध के रखता है अपनी कक्षया में आपका बच्चा दिन भर गेम खेलता है घर पर पढ़ता नहीं है इसकी भी शिकायत आप शिक्षक करते हैं क्या करें हमारा मुन्ना तो हमारी बात ही नहीं सुनता जरा डराईए इसे अरे भाई बच्चे को डराना है तो उसे किसी बाग के सामने ले जब आप ग्रूर ब्रह्मा टाइप की बाते रखते हैं पर कुछ पेरेंट्स भगवान तो छोड़िये शिक्षक को इंसान तक नहीं मानते वे ये मानने को तयार ही नहीं कि एक शिक्षक का व्यक्तिगत जी अगर एक ही चीज तीन या च्यार बार पूछ ले तो आपके शरीर का तापमान बढ़ जाता है अब जरा सोचिए कि एक शिक्षक किस धहरिये के साथ बताता है कि तीन जमा एक और एक जमा तीन दोनों बराबर होते हैं भले ही ये एक दूसरे के विप्रीत नजर आते हैं अर्पित